इस दिन बेटी की विदाई करने से वैवाहिक जीवन में परेशानियाँ आती हैं, बुध देव नाराज होते हैं, बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक व्यक्ति अपनी पत्नी को विदा कराने के लिए ससुराल गया। वहाँ कुछ दिन रहने के बाद उसने अपने सास ससुर से पत्नी को बुधवार के दिन विदा कराने के लिए कहा। सास ससुर और अन्य संबंधियों ने बुधवार के दिन होने के कारण विदा करने से मना कर दिया। उन्होंने समझाया कि बुधवार के दिन बेटी की विदाई नहीं की जाती है, लेकिन वह व्यक्ति जीत पर अपनी पत्नी को विदा करा के अपने शहर की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसकी पत्नी को बेहद प्यास लगी तो पति लोटा लेकर गाड़ी से उतरा और पानी लेने चला गया। जब वह पानी लेकर लौटा तो उसने देखा कि उसकी जैसी शकल सूरत का दूसरा व्यक्ति उसकी पत्नी के बगल में बैठा हुआ है। यह देखकर वह बहुत क्रोधित हुआ और पूछा कि तुम कौन हो, यहाँ मेरी पत्नी के बगल में क्यों बैठे हो? फिर उस व्यक्ति ने पलटकर जवाब दिया और उसी से पूछा कि आप कौन हैं, यह मेरी पत्नी है। इस बात पर दोनों में लड़ाई होने लगी। उसी समय राज्य के सिपाही पहुँच गए और उन्होंने उस महिला से ही पूछा कि तुम्हारा पति कौन है, लेकिन वह भी असमंजस में पड़ गई। इसके बाद औरत का असली पति भगवान से प्रार्थना करने लगा कि हे प्रभु, यह सब क्या हो रहा है। तभी आकाशवाणी हुई कि तुमने बुधवार के दिन विदाई कर यात्रा किया और किसी की बात नहीं मानी, इसीलिए बुधदेव की लीला से ये सब हुआ। तब उस व्यक्ति ने बुधदेव से क्षमा मांगी। तब उसी के रूप में आए बुधदेव अंतर्ध्यान हो गए। इसलिए बुधवार के दिन बेटी की विदाई करने अथवा यात्रा करने से बचना चाहिए। इससे दाम्पत्य जीवन में कई कठिनाइयाँ आती है। कुंडली में बुध कमजोर होते हैं, जिससे जीवन में आर्थिक संकट का सामना करना पड़ता है। बुधवार के दिन भूल कर भी इन चीज़ों की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। बुध ग्रह को धन, व्यापार और बुद्धि का कारक माना जाता है। यदि कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति कमजोर है तो बुधवार के दिन इन चीज़ों की खरीदारी करने से बचना चाहिए। इन चीज़ों की खरीदारी करने से कुंडली में बुध ग्रह कमजोर होते हैं। बुधवार के दिन बालों से जुड़ी चीज़ें जैसे कंघी, तेल, साबुन, हेयर ड्रायर खरीदने से बचना चाहिए। बुधवार के दिन नए जूते, हाई हील्स और कपड़े खरीदने और पहनने से बचना चाहिए। इससे शुभ नहीं माना जाता है और आर्थिक संकट पैदा होता है।
बुधवार के दिन दूध से बनी चीज़ें जैसे खीर, रबड़ी, दही, मक्खन आदि न घर में बनाएं और न खरीदें। बुधवार के दिन किसी व्यक्ति को पैसे उधार नहीं देना चाहिए, इससे कर्ज की स्थिति पैदा होती है। बुधवार के दिन भूल कर भी पान खाने और खरीदने से बचना चाहिए, इससे आर्थिक संकट का सामना करना पड़ता है। बुधवार के दिन हरी मिर्च, हरा मूंग, हरा धनिया, पालक, सरसों का साग, पपीता, अमरूद की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। बुधवार के दिन हरे रंग से संबंधित कोई भी चीज़ न खरीदें, इससे कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति कमज़ोर होती है। दोस्तों, यह जानकारी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।